Hello student, welcome my YouTube channel learn and teach में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में Discuss करेंगे Compressor के बारे में कि Compressor क्या होता है, उसका यूज हम कहाँ करते हैं, उसका कंस्ट्रक्शन कैसे बना होता है, और फाइनली जानेंगे उसका working, वो काम कैसे करता है और उसके टाइप कितने होते हैं। स्टूडेंट अगर चैनल में नहीं आए हुए तो चैनल को कल ही सब्सक्राइब, क्योंकि नए नए टॉपिक को हर दिन Discuss करते रहता हूँ डिप्लोमा लेवल की। तो चलिए स्टूडेंट सबसे पहले समझ लेते हैं कि Compressor क्या होता है। तो Compressor को हम लोग Air Compressor भी कह सकते हैं। चलिए हम इसे एक्सप्लेनेशन के साथ समझते हैं कि Compressor क्या होता है। देख सकते हैं यहाँ पर फर्स्ट पॉइंट में लिखी हुई क्या है कि Compressor एक ऐसा मैकेनिकल डिवाइस है जो मैकेनिकल एनर्जी को प्रेशर एनर्जी में कन्वर्ट करता है। यह कोई गैस या एयर की प्रेशर को बढ़ाने के लिए यूज किया जाता है। मीन्स कहने का मतलब है क्या कि Compressor एक तरह का मैकेनिकल डिवाइस होता है। ये क्या काम करता है, मैकेनिकल एनर्जी को प्रेशर एनर्जी में कन्वर्ट करता है। या कोई जैसे कि कोई गैस हो गई, कोई एयर होगी, उसकी जो प्रेशर है वो कम प्रेशर है तो उसे एक हाई प्रेशर साथ एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर करने में मदद करता है। मीन्स एक तरह का हाई प्रेशर देता है कोई भी एयर या गैस को। चेक पॉइंट में लिखी हुई क्या है कि Compressor से हम हाई प्रेशर कंप्रेस एयर ले सकते हैं और लो प्रेशर भी ले सकते हैं। मीन्स चेक पॉइंट में लिखी हुई क्या है कि Compressor हमारे एटमॉस्फेयर की एयर को सक करके एयर टैंक में हाई प्रेशर से भर देता है और हम रिक्वायरमेंट के हिसाब से उसका यूज करते हैं। गाड़ी में जब हवा भरनी होती है गाड़ी के टायर में, तो हम वहाँ पर Compressor का यूज करते हैं। यूज कहाँ करते हैं तो देख सकते हैं लिखी हुई क्या है, स्मॉल स्केल इंडस्ट्री में इसका यूज होता है, छोटे तत्व के कंपनी में इसका यूज किया जाता है, कोई गैराज में यूज करते हैं, जहाँ पे ऑटोमोबाइल का रिपेयरिंग होती है वहाँ पर इसका यूज किया जाता है। उसी में लिखी हुई कि इसे यूज केमिकल प्लांट में भी किया जाता है जहाँ पर हमें रिक्वायरमेंट होती है। फिर ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में करते हैं, रिफाइनिंग में यूज किया जाता है। Transmission of any gas, air, natural gas को निकालने या फिर टैंक में भरने के लिए इसका यूज किया जाता है। किसी वस्तु को साफ करने के लिए भी इसका यूज किया जाता है। वस्तु गंदी है तो उसे हाई प्रेशर साथ हम यहाँ पे कंप्रेस एयर के सहयोग से उसमें डस्ट को साफ कर सकते हैं। जहाँ हमें कम प्रेशर की जरूरत होती है हमें कम प्रेशर देती है, जहाँ हाई रिक्वायरमेंट के हिसाब से हाई प्रेशर की यूज करना होता है हमें हाई प्रेशर देती है, तो उस जगह पर हम Compressor का यूज करते हैं। चलिए इसका कंस्ट्रक्शन के बारे में समझते हैं कि आखिर में Compressor कैसे बना होता है। सबसे पहले क्या होती है कि एक टैंक होती है जिसे हम लोग क्या कहते हैं, एयर टैंक कहते हैं, ठीक है। और इसके ऊपर दो को यहाँ पे हम सिस्टम को बैठाते हैं, मीन्स दो को यहाँ पे डिवाइस को बैठाया जाता है। फर्स्ट जो होती है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, Compressor बोलते हैं, एक तरह का Compressor होती है। और सेकंड को हम यहाँ पर बोलते हैं क्या, मोटर होती है। जो Compressor में लगे होते हैं एक तरह का ऊपर में आउटलेट होते हैं, आउटलेट में से यहाँ से हमारा जो भी यहाँ से एयर है निकले, इस चीज़ को यहाँ पर इनलेट बोलते हैं, मीन्स यहाँ से एयर हमारा जाता है। और ये रेड रंग की नज़र है इसको हम लोग इम्पेलर बोलते हैं, और जो हरे रंग की नज़र है इसे हम डिफ्यूजर बोलते हैं, ठीक है। इसे बेल्ट के सहयोग से हम कनेक्ट करते हैं, क्या मोटर के शाफ्ट के सहयोग से ये बेल्ट है और यहाँ पे मोटर का शाफ्ट है, मोटर शाफ्ट से कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है। अब क्या होती है, यहाँ पाइप जो आउटलेट इसका जो लगी हुई पाइप के सहयोग से हम कनेक्ट करते हैं, का एक तरह का एयर रिसीव करता है हमारा एयर टैंक में, ठीक है। साइड में हम यहाँ पे एक पाइप को कनेक्ट करते हैं जिसे हम लोग एयर डिस्चार्ज पाइप कहते हैं, मीन्स यहाँ से एयर निकलता है। उसे हम लोग प्रेशर को मेजरमेंट करने की जो प्रेशर हमारा एयर निकल रही है उसे हम लोग प्रेशर गेज यूज करते हैं।
उसके बाद क्या होती है, यहाँ पे एक भाल का यूज करते हैं, जहाँ में जब रिक्वायरमेंट के हिसाब से ऑन करते हैं ऐसे ऑफ करते हैं, ठीक है। बीच में हम यूज करते हैं इमरजेंसी आउटलेट पोर्ट का यूज किया जाता है। ज़्यादा इसमें इसके अंदर Compressor आ जाते हैं तो ऑटोमेटिक ये हमारा ओपन हो जाती है और एयर हमारा निकल जाती है। तो ये होती है Compressor. तो चलिए हम इसका वर्किंग के बारे में समझते हैं कि Compressor का किस तरह से वर्किंग होता है। जैसे कि मोटर को हम करते हैं ऑन, जब इसमें इलेक्ट्रिसिटी देते हैं तो क्या होती है, जैसे ऑन हो जाती है तो इसके सांप यहाँ पर रोटेशन करने लगती है और सांप का जो रोटेशन करती है तो इसको हम कनेक्ट किए हैं बेल्ट के सहयोग से हमारे इम्पेलर में लगे हुए एक रोटर में, रोटर भी यहाँ पर रोटेशन करने लगती है। जैसे ही रोटर रोटेशन करती है तो उसके साथ कनेक्ट हमारा इम्पेलर, यहाँ इम्पेलर भी रोटेशन करने लगती है। इनलेट सहयोग से अंदर में सक्शन पैदा होती है और बाहर में एटमोस्फेयर में जो भी एयर है ये सक करके अंदर इम्पेलर के सहयोग से ये हमारा इनर वाले चेम्बर में भेज देता है और इनर वाले चेम्बर के सहयोग से हमारा आउटर चेम्बर में जाता है और ये पाइप के थ्रू हमारा चल जाता है एयर टैंक में। यहाँ पर भर देता है एयर टैंक को। और हमें रिक्वायरमेंट जब होती है इसकी, हमें हाई प्रेशर था एयर को, तो हम हम क्या करते हैं, ये जो लगी हुई है हमारा एयर डिस्चार्ज पाइप के सहयोग से हम इसकी जो भाल्व करते हैं ऑन, हमें जितनी प्रेशर साथ एयर को चाहिए उतनी प्रेशर यहाँ प्रेशर गेज को अधिक नापते हैं और हम उतनी ही भाल्व ओपन करती हैं और हमें हाई प्रेशर साथ हमारा एयर डिस्चार्ज पाइप के सहयोग से एयर मिलता है और हमें रिक्वायरमेंट के हिसाब से उसका यूज करते हैं। तो इस तरह से हमारा Compressor यहाँ वर्क करता है और हमें एक हाई प्रेशर साथ एयर मिलता है। इसका टाइप के बारे में जानते हैं कि Compressor का कितने टाइप होते हैं। देख सकते हैं आपके सामने जो नजर है इसके टाइप, तो सबसे नंबर वन पे आते हैं। अगर Compressor का टाइप के हम जानते हैं तो दो इसके दो टाइप होते हैं। तो सबसे पहले आते हैं डायनेमिक टाइप के होते हैं, सेकंड टाइप होती है इसकी क्या, पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट टाइप, ठीक है। और जो डायनेमिक टाइप होती है दो टाइप की होती है। सबसे नंबर वन पर आती है Centrifugal Compressor और सेकंड नंबर पर आती है Axial Compressor, ठीक है। और जो पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट जो टाइप होती है इस Compressor की, उसके भी दो टाइप होते हैं। नंबर वन पे आती है मीन्स ए नंबर पे Rotary Compressor और बी पे आते हैं Reciprocating Compressor. और जो Rotary Compressor उसके तीन टाइप होते हैं। नंबर वन पर lobe compressor, rotary screw compressor, scroll compressor और Reciprocating Compressor का तीन टाइप यहाँ आते हैं इसके, single acting reciprocating compressor, double acting reciprocating compressor और Diaphragm Reciprocating Compressor. तो पूरी Compressor का टाइप हो जाता है। और मैंने सभी पे एक एक वीडियो बना चुके हैं, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ जरूर जाके वीडियो को देखें कि कौन कौन टाइप कैसे वर्क करता है और किस तरह से वर्किंग करता है। तो मुझे आशा है कि आप Compressor के बारे में बढ़िया तरीके से समझ चुके हैं Compressor क्या होता है और किस तरह से वर्किंग करता है। तो वीडियो देखेंगे, थैंक यू. चैनल में नया आए तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और वीडियो को कर दीजिए लाइक। धन्यवाद।